ए नाम वाले लोग कैसे होते हैं? दोस्तों, ए नाम वाले लोगों के बारे में जानने से पहले सभी ए नाम वाले आपके सभी दोस्तों को ये वीडियो जरूर टैग करें। हर अक्षर की अपनी ऊर्जा और खूबियां होती हैं। यही कारण है बहुत से लोग जो अंक ज्योतिष या ज्योतिष शास्त्र में यकीन रखते हैं, वे कुंडली में निकले अक्षर से ही अपने बच्चे का नाम रखते हैं। जिन लोगों का नाम ए अक्षर से शुरू होता है वे कैसे होते हैं, यहाँ जानें। हमारा नाम सिर्फ एक शब्द नहीं है बल्कि हमारी पहचान है, जिसके जरिए जीवन भर लोग हमें जानते हैं। आज की जमाने में ज्यादातर पेरेंट्स अपनी इच्छा के अनुसार बिना नाम का अक्षर निकाले ही अपनी पसंद का कोई भी नाम अपने बच्चे के लिए चुन लेते हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक नाम रखने का ये तरीका सही नहीं है। इसका कारण ये है कि आपका नाम आपके व्यक्तित्व की एक झलक होता है, इसलिए इसका सही तरीके से चुनाव किया जाना बेहद जरूरी है। नाम का पहला अक्षर किसी इंसान के व्यक्तित्व के साथ ही उसके स्वभाव और कई और चीजों के बारे में भी बता सकता है। अगर ऐसे में किसी नाम का अंग्रेजी के पहले अक्षर ए से शुरू होता है तो उसका स्वभाव कैसा होगा, आइए इस बारे में यहाँ जानें। जिनका नाम ए अक्षर से शुरू होता है वो मेहनती और धैर्यवान होते हैं। क्योंकि ए अंग्रेजी का पहला अक्षर है, इसलिए इसमें नंबर एक की सारी खूबियां होती है। सबसे पहले होने की वजह से इस अक्षर के नाम वाले लोग मानसिक रूप से काफी सशक्त होते हैं और पूरे कंट्रोल के साथ रहना पसंद करते हैं। किसी भी स्थिति से निपटना उन्हें आता है। इसके अलावा ए अक्षर से नाम शुरू होने वाले लोग बहुत मेहनती और धैर्यवान होते हैं और आसानी से अपना आपा नहीं खोते। ए नाम वाले लोगों को चूंकि दूसरों को कंट्रोल करना पसंद होता है, इसलिए उनमें लीडरशिप क्वालिटी भी होती है, यानी वे अच्छा नेतृत्व कर सकते हैं और उन्हें अपने नियम खुद बनाना पसंद होता है। कई बार वे अपनी समझदारी और अक्लमंदी के बल पर काफी सफलता भी हासिल करते हैं। ए अक्षर से नाम शुरू होने वाले लोग काफी महत्वाकांक्षी भी होते हैं और वे चाहते हैं कि दूसरे लोग उन्हें फॉलो करें और उनकी पसंद के अनुसार काम करें। साहसी और एडवेंचर पसंद होते हैं। ए अक्षर से जिन लोगों का नाम शुरू होता है वे साहसी होते हैं, इसलिए उन्हें एडवेंचर पसंद होता है। उनमें इस तरह का आत्मविश्वास होता है। करियर की बात करें तो ऐसे लोग व्यापारी या उद्यमी हो सकते हैं, टीचर बन सकते हैं, शोधकर्ता या फिर इस तरह का कोई भी लीडरशिप रोल उनके लिए बेहतर होता है। ऐसे लोग बहुत रोमांटिक किस्म के इंसान नहीं होते हैं, बल्कि प्रैक्टिकली बहुत ज्यादा सोचते हैं। आप अपने लिए जो भी लक्ष्य निर्धारित करते हैं उसे पाकर रहते हैं। आप थोड़े से बेसब्र होते हैं और आपके अंदर धैर्य की थोड़ी सी कमी होती है। अगर लोग आपके सामने उदारता और विनम्रता से पेश आएं तो भी आप बहुत तेजी से रिएक्ट नहीं करते हैं। धर्म कथाएं के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।